भगवान नरेंड ने धन तेरस की पूजन का महत्व समझाया तब भगवान ने धन तेरस की पूजन का महत्व समझाया सुनो किसान मृत्यूर लोक में रहने वाला मानाओ अगर धन वंतरी की पूजन करता है धन तेरस के दिन कार्तिक महिने में पढ़ने वाली सुन्दर त्रियोद शीतिती को जो धन वंतरी की पूजन करेगा उसके घर से लच्छमी कभी बाहर नहीं जाएंगा भगवान विष्णू कहते हैं सुनो किसान मैं आपको धन वंतरी पूजन का विधान बताते हैं भगवान कहते हैं किसान सुन्दर कृष्ण पक्ष की त्रियोद शी को कार्तिक के महिने में धन वंतरी देव का पूजन धन तेरस का पूजन माना जाता है सुनो किसान एक सुन्दर भूमी पर देशी गाय का गोवर से लीपन करकर अगर गाय का गोवर ना मिले सुन्दर जल से लीपन करकर वहाँ एक सुन्दर चोक को पूर कर आप सभी को ग्यात होगा कि चोक पूर्णे में रांगोली का प्रयोग नहीं होता आप लोगों को मालूम होगा चोक पूर्णे में आटा और हल्दी का प्रयोग होता है काय का प्रयोग होता है आटे और हल्दी का प्रयोग आटे हल्दी का प्रयोग क्यों होता है क्योंकि आटा सम्रद्धी को बढ़ाता है लच्छमी बेभव को बढ़ाने वाली हल्दी होती है इसलिए जब चोक पूरा जाता है भूमी पर तो चोक पूरते समय आट्टे हल्दी का प्रयोग करते हैं थोड़ा सा चावल का दाना या गेहूं का दाना रख दिया जाता है उसके उपर एक सुन्दर चोकी एक चोरंग एक पाटा रख दिया जाता है भगवान विश्नु बता रहे हैं किसान को धनतेरस के पूजन का बढ़ने और जो भगवान विश्नु ने बताया है भई पूजन का बढ़ने आप से लोग से बढ़न कर रहे हैं आज धन्तेरा से आज धन्तेरास का प्रयोग कर पूजन करें और शिव महा पुराण के इस भाव को विश्णु पुराण के इस भाव को इसकंद पुराण के इस भाव को आप धारण करें और जो विधान भगवान विश्णु बता रहे हैं उसके हिसाब से उसके अनुसार द्हारण करा दें लाल बस्तर विछा दें एक थाली लें उस थाली पर कंकू से रवली से कंकू से गिला करकर स्वस्तिक का निर्मान करकर घर में अगर चांदी का सिक्का हो अगर चांदी का सिक्का नहीं हो चांदी का क्वाइन नहीं हो तो अपने घर का एक का सिक्का दो का सिक्का पांच का सिक्का दस का सिक्का जो भी आपके घर में हो वो क्वाइन ले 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 उसको थाली के अंदर रग दें स्वस्तिक के ऊपर फिर उसका इस्समर्ण करें आटे क के साथ दिये बनाएं एक ठाली में एक प्लेट में धख लें घी के दिये बनाएं और उसमें सुन्दर बाती को लगा ध्यान दीजिएगा इसमें जो बाती लगेगी वो लंबी बाती लगेगी लच्छमी जी की पूजन में जितनी भी बाती लगे वो लंबी लगेगी महाराज गी के दिये लगा दें साथ साथो दियां को परजुलित कर लें प्रगड कर लें एक दिया तेल का लगा लें तेल का जो दिया लगाया है जहां पर आपने सिक्का रखा है क्वाइन रखा है उसका left hand मतलब आप ऐसे बेटे हो तो आपका सीधा हाद की और आप तेल का दिया लग दें और जो साथ दिये आपने लगाए हैं वो लच्छमी जी के right hand मतलब आपका left hand हो गया है लच्छमी जी का right hand आपका left hand हो गया है आपका उल्टा कर वहाँ पर साथो दिये जो आपने परजुलित करें हैं वो पलेट में रखा है सुन्दर धाली जो आपने पूजन के तयार करी है उसमें कौकू, रोली, हल्दी अभीर, गुलाल, चंदन, मौली लाल धागा मौली अमर बिल के तुकडे कमल गटे हल्दी की गाठ सुन्दर भाव में उसको रखें जल का पात सुन्दर आनंद से जो क्वाइन चांदी का और देशी क्वाइन आपने जो रखा है उसका जल से पूजन करें लच्मी पूजन का समय अलग-अलग होता है पर धन्तेरस की पूजन का जो समय है वो प्रदोष काल से प्रारम हो जाता है कब से प्रारम हो जाता है? प्रदोष क्योंकि शिव के द्वारा निर्मी थे लच्मी पूजन का महाराच, क्वाइन का पूजन करें, कंकु आधिक से पूजन करने के बाद, दोनों सिक्कों को उठा लें, दोनों क्वाइन, जो चांदी का सिक्का है और जो देशी क्वाइन उसको उठा कर, उस पर जो कलेवा है, मौली है, नाडा है, लच्छा है, उसको लपेटना प्रारम क फिर देशी सिक्का जो आपने रखा एक, दो, पाइट, दसका जो सिक्का रखा उसको लपेगे, थाली में उसको रख लें, फिर वापिस उस पर जल का छिटा देकर उसका पूजन करें, हल्दी, रोली, मौली, चंदन, आदिक लगा कर सुंदर भाव से चावल को हल्दी में भ आतमें, जब चावल छोड़ते जाएं, तो गणेश जी का भी समरन करते जाएं, रिद्धी सिद्धी के दाता, शरी गणेश जी महराज, आप हमारे यहाँ पर सदा, माता लच्मी को लेकर, कुवेर भंडारी को लेकर, सदा विराजमान रहें, नारायन को लेकर, सदा विरा जाता भगवान श्री गणेजी महाराज का इसमर्ण करें छोड़ते जब चावल पूर्ण छोड़ देवें पूजन पूरी तरह से हो जाए तब महाराज साथ सुन्दर आनंद से अमर बेल के तुकड़े अमर बेल वरक्ष पर एक पीले कलर की बेल चलती है पीली उसमें पत्ते नहीं होते हैं वो किसी भी वरक्ष पर डली रहती है वो अमर बेल कहलाती है यह अमर बेल लच्मी पूजन में सम्रध्धि के लिए मकान के महुरत के समय पर गरह प्रवेश के समय पर बहुत कार्याती है ये अमर बेल को पानी की जरूद भी नहीं पड़ती आप रूप किसी विरक्ष पर डाल दी जाए वो अपने आप फलती चली जाती उसी तरह हमारे यहां भी हम भगवान से यही प्रात्ना करते जैसे अमर बेल बिना पानी पड़े भी किसी विरक्ष पर डाल दी जाए पनप्ती जाती यह बढ़ती चली जाती ऐसे हमारे घर में बेभाव लच्वी बढ़ती जाए अमर बेल के साथ तुकड़े कमल गटे साथ हल्दी की गठान साथ माता लच्वी को समर्पित कर दे दोनों हातों में हल्दी पिसी हुई लीजिए और माता लच्वी के उपर उसे चड़ाना प्रारम कर दीजिए साथ बार पिसी हुई हल्दी वो सिक्कों पर चड़ा दे अपनी मनों कामना करकर अपने घर में माता लच्वी को विड़ाजमान करने के जब हल्दी पौन चड़ जाए हाथ में कुकू ले लीजिए रोली ले लीजिए उस रोली कुकू को भी माता लच्मी को समर्पित करें तब इसके पश्यात सुन्दर जो भी घर में मिश्ठान हो मीठा हो नहीं हो शक्कर हो गुड हो मिश्री हो जो भी आपके पास में हो खड़ी सक्कर हो वो भगवान को माता लच्मी को भोग रख दीजे अगर कुछ मीठा बना हो तो मीठा रख दीजे महराज घर में संपोन पूजन करकर आपके घर में जो देवालाई में भगवान बेठे हैं भी पूजन करिए पूजन करने के पश्चाज आप माता लच्मी से निविदन करिए है मा आप हमारे आप सदा विराजमान हो महराज यह जो पूजन है भगवान विश्नु जो बता रहे हैं किसान को यह पांच दिन की पूजन है पूरी-पूरी यह पांच दिन तक दीपा वली का पफ्व मनाए जाता है दीपमाहुस्तो मना यह जाता है पूजन करने के बाद जो साथ दिये आपने प्लेट में रखे हैं थाली में रखे हैं पूजन के लिए घी के उन शातों दियों से माता-लच्मी की आरती उतारी है उन्हें साटों दियों से माता लच्मी का पूजन करी है माता लच्मी से विंती करी है मां हम आपके पुत्रे हैं मां आप हमारे घर का रस्ता भूल गई हो बहुत तश्ट है बहुत दुखी है पर भगवान शिव पर विश्वास करकर कुवेर भंडारी पर कुवेरेश्वर महादेव पर विश्वास करकर भगवान नरैन के सुन्दर प्रसंगु पर विश्वास करकर मां भगवान शंकर का अनुमोदन करकर है मां आप हमारे घर में विराजमान हो मां आप हमारे मार्ग को, हमारे घर को, हमारे घर के रिस्ते को, हमारे घर के द्वार को आप भूल गई हो मां हे वे वहु लच्मी, हे धन लच्मी, हे संतान लच्मी, हे मां लच्मी, हे धन लच्मी, आप हमारे घर में विराज मान साथ दीप जो परजुलित करें हैं उससे माता की आरती उतारिये फिर माता को जोली पसार कर प्रणाम करकर भूमी पर नमन करो जब जोली पसार कर प्रणाम करें जोली को अपनी और गिरा लें और माता को नमन करकर जो साथ दिये आपने लगाए हैं उन साथ दियों को अलग-अलग स्थान पर ले जाकर जैसे घर के हॉल में, एक रसोई घर में एक जहां पर आप लच्छमी रखते हो उस स्थान पर एक घर के द्वार के पास में, एक तुल्सी के क्यारे के पास में ऐसे अलग-अलग साथ इस्थान पर उन दीप को रख दिया है एक भगवान का जहां पूजन हुआ है लच्मी की जहां अराद ना करिए एक दीप वहां पर भी रखा जाए जो तेल का दिया लग रहा है उसके पास में फिर कहेंगे तेल का दिया माता लच्मी के उल्टे हाथ पर और घी का दिया माता लच्मी के सीदे हाथ मतलब जो सिक्के आपने रखे हैं उस सिक्के का उल्टा हाथ मतलब आपका सीदा हाथ होगा जहां तेल का दिया रखाएगा और जहां आपका उल्टात होगा जहां पर घीका दिया लगागा वा माता जी का सीधा हो गया आपका उल्टात होगा बड़ा ओमंग बड़ा आनंद रखना ये भाव रखना घर में भगवान विश्णु कहते हैं किसान से है किसान आपने अगर धनवंतरी की पूजन करी है धनतेरस की पूजन करी है कोई बस्तू कोई सामगरी अगर आप लेकर आए हो कोई पात्र लेकर आए हो कोई तामे का पा बड़ा भाव रखकर भगवान विश्णु ने किसान को बता है किसान सुनकर बड़ा प्रसंद हुआ क्या मां फिर मेरे घर में रहेगी भगवान करते हैं सुनो किसान ये लच्छमी अगर आप धनवंतरी का पूजन करते हो अगर आप कर रहे हो तो ये लच्छमी भले मेरे साथ बेकुंठ में जाकर रहे और लच्मी का एक अंच तुमारे घर से कभी नहीं जाएगा वो सधा भी राजमान रहेगा ऐसी है मां धनवंतरी की पूजन वीडियो पसंद आए तो लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूले ज्यादा से ज्यादा लोगों तक सेयर करें ताकि सभी लोग इसका लाव उठा सकें मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए श्री शिवाय नमस्तू प्रें